नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों, इस साल के मोस्ट इंपॉर्टेंट 300 Current Affairs की सीरीज हमने आज से स्टार्ट कर दी है। ये हमारा फर्स्ट पार्ट है, ठीक है। रोज आपको पार्ट मिलेंगे और हर पार्ट में आपको 30 क्वेश्चन मिलेंगे और ये 30 क्वेश्चन हम हल करेंगे, बिल्कुल डिटेल में हल करेंगे, ठीक है। तो आपको सभी पार्ट देखना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ से यदि आप 10 पार्ट देख लेते हैं तो आपका इस साल का पूरा 80% Current Affairs कवर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जारी दुनिया की 15 प्रदूषित शहरों की सूची में भारत का कौन सा शहर पहले स्थान पर है? तो दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन मैं इस वीडियो में लाया हूं, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो अपना आंसर भी लगाएं कमेंट बॉक्स में। तो अभी डब्ल्यू एच ओ ने दुनिया की 15 प्रदूषित शहरों की सूची जारी की है, इसमें कानपुर पहले स्थान पर है, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन से हो जाएगा। कानपुर पहले स्थान पर है और हरियाणा का एक शहर है फरीदाबाद, ये दूसरे स्थान पर है और तीसरे स्थान पर है वाराणसी, ठीक है। तो ये तीन आपको याद रखना है। अच्छा, साथ ही आपको याद रखना है कि ये जो रिपोर्ट होती है, ये सूची होती है, कौन जारी करता है, ये संगठन आपको याद रखना है। जैसे कि अब ये रिपोर्ट जारी की है, ये किसने की है, डब्ल्यू एच ओ ने की है, ठीक है। और दुनिया के 15 प्रदूषित शहरों की इसने सूची जारी की है। इसमें हमारे इंडिया के कितने शहर हैं, 3 शहर हैं, ठीक है। अभी कोई और संगठन जारी करेगा तो उसमें 4 शहर हो सकते हैं, 5 शहर हो सकते हैं। अभी डब्ल्यू एच ओ ने जारी की, इसमें पहले स्थान पर कानपुर है। हो सकता है किसी कोई और संगठन करे तो उसमें पहले स्थान पर दिल्ली हो। तो आपको ये याद रखना है कि कौन ऑर्गेनाइजेशन ये रिपोर्ट जारी कर रहा है। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में पहाड़ी बया चिड़िया के संरक्षण के लिए विश्व का पहला प्रजनन केंद्र बनेगा? तो कहाँ पर बनेगा? ये बनेगा उत्तर प्रदेश के मेरठ में, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। पहाड़ी बया क्या है? तो ये चिड़िया की प्रजाति है और इसी के लिए विश्व का पहला प्रजनन केंद्र बनाया जाएगा मेरठ में, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय शूटर अपूर्वी चंदेला कितने मीटर एयर राइफल रैंकिंग में वर्ल्ड नंबर 1 खिलाड़ी बन गई हैं? तो कितने मीटर में बन गई हैं? ये बन गई हैं 10 मीटर में, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखिए ये जो रैंकिंग है ये किसने जारी की है? ये की है आई एस एस एफ ने, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन, ठीक है। इसने ये रिपोर्ट जारी की है, इसने ये रैंकिंग जारी की है, जिसमें वर्ल्ड नंबर 1 खिलाड़ी कौन बन गई है? अपूर्वी चंदेला। ये भारत की हैं और गुलाबी नगर जयपुर से बिलोंग करती हैं, तो आपको इनका नाम याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलवायु आपातकाल घोषित करने वाला विश्व का पहला देश कौन बन गया है? तो ये बन गया है ब्रिटेन, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस शहर में पहली बार सौर ऊर्जा से संचालित मेट्रो ट्रेन चलाई जाएगी? तो ये कहाँ पर चलाई जाएगी? दिल्ली में चलाई जाएगी, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइम्स हायर एजुकेशन के द्वारा जारी की गई एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2019 में भारत के कितने शिक्षण संस्थानों को स्थान मिला है? तो ये मिला है उनचास शिक्षण संस्थानों को स्थान, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखिए इसमें आपको याद रखना है कि इस सूची में चीन और जापान के बाद चीन पहले स्थान पर रहा है, जापान दूसरे स्थान पर रहा है और इसके बाद अपना देश भारत तीसरे स्थान पर रहा है, ठीक है। और कितने शिक्षण संस्थानों को स्थान मिला है? तो उनचास, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष एजेंसी इसरो के पूर्व चेयरमैन एस एस किरण कुमार को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो इनको किस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिलेगा? इनको मिलेगा फ्रांस का, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिलेगा तो सर्वोच्च सम्मान जो होता है फ्रांस का, उसका नाम क्या है? उसका नाम है Chevalier de l'Ordre National de la Legion d'Honneur, ठीक है। ये फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान का नाम है, इस नाम से भी पूछा जा सकता है। और एस एस किरण कुमार जो हैं इसरो के पूर्व चेयरमैन हैं, तो इसरो के वर्तमान चेयरमैन कौन है? तो इसरो के वर्तमान चेयरमैन है के सिवान, ठीक है। तो आपको इनका नाम भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईटीटीएफ की ताज़ा रैंकिंग में कौन सा भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी विश्व रैंकिंग में टॉप 25 में स्थान बनाने वाला पहला भारतीय खिलाड़ी बन गया है? तो कौन बन गया है? वो बन गए हैं जी साथियान, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और इन्होंने टॉप 25 में स्थान बनाया है, तो कौन सा स्थान बनाया है? इन्होंने बनाया है चौबीसवें स्थान, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखेंगे। साथ ही ये रिपोर्ट जो है आईटीटीएफ की है, रैंकिंग आईटीटीएफ की है। तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन, ठीक है। इसकी स्थापना पूछी जाए कि कब हुई थी, तो 1926 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका मुख्यालय यदि पूछा जाए कि इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो लुसाने स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है, ठीक है। लुसाने शहर है स्विट्जरलैंड का, यहाँ पर इसका मुख्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया की कौन सी एयरलाइंस ने दुनिया की पहली जीरो वेस्ट फ्लाइट शुरू की है? तो कौन सी एयरलाइंस ने की है? उसका नाम है कंतास एयरलाइंस, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए ऑस्ट्रेलिया की कंतास एयरलाइंस ने हाल ही में दुनिया की पहली जीरो वेस्ट फ्लाइट शुरू की है। इसमें क्या होगा? तो इसमें यात्रियों को प्लास्टिक से कवर किए गए सामान नहीं मिलेंगे, ठीक है। कंतास एयरलाइंस में ऐसे सामान का इस्तेमाल किया जाएगा जिनको फिर से रिसाइकिल किया जा सके। तो आप ऐसे याद रखेंगे, कंतास एयरलाइंस कहाँ की है? ऑस्ट्रेलिया की। इसने दुनिया की पहली जीरो वेस्ट फ्लाइट शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपाल के कामी रीता शेरपा कौन सी बार दुनिया के सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले इकलौते पर्वतारोही बन गए हैं? तो कौन सी बार चढ़ चुके हैं? ये चढ़ चुके हैं तेईसवीं बार, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए इनकी उम्र जो है, इनकी उम्र है फोर्टी नाइन की, ठीक है। और ये हाल ही में सबसे ज़्यादा बार तेईस बार जो है माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले एकमात्र व्यक्ति बन गए हैं। तो आपको इनका नाम याद रखना है, कामी रीता शेरपा। कहाँ के हैं? ये नेपाल के हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, समलैंगिक विवाह को मंजूरी देने वाला एशिया का पहला देश कौन सा है? तो ऐसा कौन सा देश है? एशिया का पहला देश है ताइवान, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अब तो समलैंगिक विवाह को इंडिया में भी मंजूरी मिल गई है, तो आप इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लाइट लेफ्टिनेंट भावना कंठ भारतीय वायुसेना की कौन सी सेनानी फाइटर पायलट बन गई हैं? तो ये बन गई हैं पहली, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। आपको इनका नाम याद रखना है, भावना कंठ। ये जो है भारतीय वायुसेना की पहली से महिला सेनानी पायलट बन गई हैं और ये बिहार से बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार सत्रहवीं लोकसभा के चुनाव में पहली बार सबसे अधिक कितनी महिलाएं निर्वाचित हुई हैं? तो इस बार सबसे ज़्यादा महिलाएं निर्वाचित हुई हैं, ये रिकॉर्ड बन गया है। कितनी महिलाएं निर्वाचित हुई हैं? अठहत्तर महिलाएं, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अच्छा, एक फैक्ट आपको याद रखना है, आप लोगों ने नाम सुना होगा चंद्राणी मुर्मू, ठीक है, एक नाम है चंद्राणी मुर्मू। इन्होंने एक रिकॉर्ड बनाया है कि ये अब तक में सबसे युवा सांसद बन गई हैं, ये भी महिला हैं। तो आपको याद रखना है कि ये कहाँ से हैं, तो ये उड़ीसा की क्योंझर एक क्षेत्र है, लोकसभा क्षेत्र है, इसका नाम है क्योंझर। यहाँ से ये चुनाव लड़ी थी और ये जीती भी हैं और सबसे युवा सांसद भी बनी हैं, तो आपको उनका नाम याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका का कौन सा राज्य मानव शव को खाद में बनाने की मंजूरी देने वाला पहला राज्य बन गया है? तो मानव शव को खाद बनाने की मंजूरी देने वाला अमेरिका का कौन सा राज्य बन गया है? उसका नाम है वाशिंगटन, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन से हो जाएगा। मई 2020 से लागू होने वाले इस नियम के तहत अब लोगों के साथ अपने शव को कंपोस्टिंग करने के लिए विकल्प होगा। मानव चाहे तो उसको कंपोस्टिंग करने के लिए दे सकता है, ठीक है, ये मानव के पास विकल्प है, ऐसा अमेरिका के वाशिंगटन में नियम बन चुका है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने पतंजलि के प्रबंध निदेशक आचार्य बालकृष्ण को विश्व के 10 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया है? तो किसने किया है? उसका नाम है, उस संस्था का नाम है UNSDG, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसी ने जो है आचार्य बालकृष्ण को विश्व के 10 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया है, ठीक है। अच्छा, ये शामिल किया है UNSDG ने, तो इसका जो फुल फॉर्म है वो क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है United Nation Sustainable Development Group, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1977 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यूयॉर्क अमेरिका में इसका हेडक्वार्टर है। साथ ही आपको याद रखना है कि UNSDG जो है इसने अभी आचार्य बालकृष्ण जो हैं, कौन है? पतंजलि के प्रबंध निदेशक हैं, इनको हेल्थ केयर अवार्ड 2019 से सम्मानित किया है, ठीक है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि हेल्थ केयर अवार्ड 2019 किसे दिया गया है? तो ये पतंजलि के प्रबंध निदेशक हैं आचार्य बालकृष्ण, इनको किसने सम्मानित किया है? UNSDG ने सम्मानित किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने दुनिया की सबसे लंबी पनडुब्बी बेलगोरोड को अपनी नौसेना में शामिल किया है? तो दुनिया की सबसे लंबी पनडुब्बी है, इसका नाम है बेलगोरोड और ये जो है रूस की नौसेना ने शामिल किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसकी लंबाई है 604 फीट और ये जो है एक बार में एक शहर को तबाह कर सकती है। ठीक है, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन वुहान में एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप का महिला एकल खिताब जीतने वाली पहली जापानी महिला बन गई हैं? तो इनका नाम है अकाने यामागुची, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा और ये जापानी बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा चुनाव में जीत दर्ज करने के बाद पहली बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस शहर की यात्रा पर गए थे? तो ये तो भैया लॉजिक की बात है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वाराणसी से जो है वाराणसी इनकी लोकसभा सीट थी, यहीं से इन्होंने चुनाव जीता, तो अपनी जनता को धन्यवाद करने के लिए जाएंगे तो कहाँ जाएंगे? वाराणसी जाएंगे। ठीक है, तो आप ये याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस फिल्म अभिनेता के पिताजी वीरू देवगन का हाल ही में मुंबई में निधन हो गया है? तो किस फिल्म अभिनेता के पिताजी थे वीरू देवगन? तो ये थे अजय देवगन के, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, ये जो वीरू देवगन थे ये पेशे से मशहूर स्टंट और एक्शन कोरियोग्राफर थे और डायरेक्टर भी थे। इन्होंने 80 की जो दशक में जो हिंदी की मूवी है, कई सारी जो लड़ाई हैं, जो एक्शन है, उसके जो सीन हैं वो कोरियोग्राफ किए हैं। ठीक है, क्योंकि ये कौन थे? तो स्टंट और एक्शन कोरियोग्राफर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस हॉस्पिटल में भारत का पहला मल्टी स्क्लेरोसिस क्लिनिक खोला गया है? तो ये कहाँ पर खोला गया है? ये खोला गया है दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। पहला मल्टी स्क्लेरोसिस क्लिनिक खोला गया है, इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहला है। अच्छा ठीक है, ये तो हम समझ गए, लेकिन ये मल्टी स्क्लेरोसिस लिखा है, ये क्या होता है? तो देखिए मल्टी स्क्लेरोसिस जो है एक बीमारी है जो तंत्रिका तंतुओं तथा शरीर में माइलिन का निर्माण करने वाली विशेष कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाती हैं। ठीक है, और इसी के इलाज के लिए, इसी के उपचार के लिए पहला हॉस्पिटल खोला गया है भारत का। कहाँ पर खोला गया है? दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी एक बार फिर देश की सबसे ज़्यादा मुनाफा कमाने वाली सरकारी कंपनी बन गई है? तो सरकारी कंपनी बन गई है कौन सी? वो बन गई है ONGC, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, ONGC बनी है। तो ONGC के संबंध में कई फैक्ट पूछे जाते हैं। सबसे पहले तो इसका फुल फॉर्म, तो इसका फुल फॉर्म होता है oil and natural gas corporation. ठीक है, ये क्या है? तो मैंने आपकी अभी आपको बताया कि सार्वजनिक क्षेत्र की पेट्रोलियम कंपनी है। ठीक है, और इस बार सबसे ज़्यादा मुनाफा कमाने वाली सरकारी कंपनी बन गई है। ठीक है, इसकी स्थापना पूछी जाए कि कब हुई थी, तो 1956 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो हेड क्वार्टर है वो देहरादून में है। ठीक है, तो आप इसे याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड कप 2019 में कौन सा स्पिनर 40 वर्ष की उम्र में 100 वनडे मैच खेलने वाले अपने देश के दूसरे स्पिनर बन गए हैं? तो कौन बन गए हैं? इनका नाम है रशीद खान, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये कहाँ के हैं? दक्षिण अफ्रीका के हैं। इनके पहले ये रिकॉर्ड था, दक्षिण अफ्रीका का बंदा था, उसका नाम था निकी बोय, ठीक है, इसके पास ये रिकॉर्ड था। और अब दूसरे कौन बन गए हैं? दूसरे बन गए हैं रशीद खान, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाले 403 शहरों में कौन सा शहर पहले स्थान पर है? तो पहले स्थान पर है मुंबई, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और देखिए दिल्ली जो है वो चौथे स्थान पर है, ठीक है। आपको ये भी याद रखना है कि भारत के दो शहर हैं, कौन कौन से हैं? एक तो मुंबई जो है वो पहले स्थान पर है और दिल्ली जो है वो चौथे स्थान पर है। अब ये जो सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाले 403 शहरों पे ये रैंकिंग जो जारी की है, ये किसने जारी की है? तो लोकेशन टेक्नोलॉजी की एक कंपनी है जिसका नाम है टॉम टॉम, ठीक है, टॉम टॉम कंपनी है, इसने ये रिपोर्ट जारी की है 403 शहरों की और इसमें जो इंडिया है उसका मुंबई पहले स्थान पर है और दिल्ली चौथे स्थान पर है, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की सरकार ने हाल ही में सोशल मीडिया पर फेक न्यूज़ फैलाने वालों को पाँच साल की जेल की सज़ा का प्रावधान रखा है? किसने रखा है? ये रखा है श्रीलंका की सरकार ने, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए फेक न्यूज़ यदि कोई फैलाता है सोशल मीडिया पर तो उसको पाँच साल की सज़ा होगी और साथ ही जो है जो श्रीलंकाई रुपए होते हैं, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग दस लाख श्रीलंकाई रुपए का जुर्माना लगेगा, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी पहल है, आप इसे याद रखेंगे। Next question very very important question है, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगनमोहन रेड्डी ने अपने 25 सदस्यीय मंत्रिमंडल में कितने उप मुख्यमंत्री नियुक्त किए हैं? कितने किए हैं? पाँच डिप्टी सीएम नियुक्त किए हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। भैया ऐसा कौन करता है? तो ऐसा करने वाले अभी तक के पहले सीएम बन गए हैं जगमोहन रेड्डी, जिन्होंने पाँच डिप्टी सीएम नियुक्त किए हैं, ठीक है। तो अच्छा रिकॉर्ड है, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपाल के कौन से प्रसिद्ध मंदिर ने पहली बार अपनी संपत्ति का खुलासा किया है? तो नेपाल के पशुपतिनाथ मंदिर ने जो है पहली बार अपनी संपत्ति का खुलासा किया है, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। देखिए इसी ने अपनी संपत्ति का खुलासा किया है, तो इसी के अकॉर्डिंग जो है इस मंदिर के पास 9 किलोग्राम सोना है, ठीक है, 316 किलोग्राम चांदी है और 120 करोड़ रुपए हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए किस शहर में पहले स्मार्ट पब्लिक इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किया गया? तो ये कहाँ पर किया गया है? ये किया गया है दिल्ली में, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सी है। देखिए भारत की राजधानी दिल्ली में दिल्ली ऊर्जा मंत्री सत्येंद्र जैन ने इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए स्मार्ट पब्लिक इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किया है। इसके साथ ही एक मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया है, तो आप इसे भी याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएई के किस शहर में रहने वाली आठ वर्षीय भारतवंशी छात्रा निया टोनी को अमीरात रिसाइकलिंग अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो किस शहर में रहती हैं? ये रहती हैं दुबई में, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है और इनको अमीरात रिसाइकलिंग अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब देखिए, जो निया टोनी है ये आठ वर्ष की हैं और भारतवंशी हैं, ठीक है। इन्होंने दुबई में एक सफाई अभियान चलाया था जिसमें इनको ये अवार्ड दिया गया है, ठीक है। तो आपको इनका नाम याद रखना है, भारतवंशी हैं, आठ साल की हैं, ठीक है। और इन्होंने जो है दुबई में अपना अभियान चलाया था, सफाई अभियान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस राज्य की बार काउंसिल की पहली महिला अध्यक्ष चुनी गई दरवेश यादव की हत्या कर दी गई है? तो ये दरवेश यादव कहाँ की बार काउंसिल की अध्यक्ष चुनी गई थी? उत्तर प्रदेश की, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। बार काउंसिल समझते हैं आप लोग। देखिए मैं आपको बताता हूँ कि जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हाई कोर्ट या फिर हाई कोर्ट का कोई खंडपीठ होता है, वहाँ पर जो वकीलों का संघ होता है उसको हम बोलते हैं बार काउंसिल, ठीक है। और इसी की पहली महिला अध्यक्ष चुनी गई थी दरवेश यादव, इनकी हत्या कर दी गई है, ठीक है। तो आपको याद रखना है, इनके पास रिकॉर्ड था कि पहली महिला अध्यक्ष चुनी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवॉइडेबल ब्लाइंडनेस को ख़त्म करने के लिए किस अभिनेता ने सी नाउ अभियान लॉन्च किया है? किस अभिनेता ने किया है? ये किया है अमिताभ बच्चन ने, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए इस अभियान के तहत कई सारे सुरक्षात्मक उपाय अपनाकर कई प्रकार के जो अंधेपन होते हैं, कई प्रकार की किस्में होती हैं अंधेपन की, उनको ख़त्म किया जा सकता है। तो आपको इस अभियान का नाम याद रखना है, सी नाउ अभियान है। किसने लॉन्च किया है? अमिताभ बच्चन ने लॉन्च किया है। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। स्वच्छ निर्मल तट अभियान का शुभारंभ किसने किया था? आपके लिए चार ऑप्शन भी दिए गए हैं, यदि आप चाहें तो इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ अपने स्टडी व्हाट्सएप ग्रुप में इसको शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो का अपडेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और दोस्तों मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं Current Affairs के, तो आप वो भी वॉच कर सकते हैं। और अभी जो हम सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं वो वेरी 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 इंपॉर्टेंट है आपके लिए। हम यहाँ पर तीस तीस क्वेश्चन के दस वीडियो आपके लिए बनाएंगे, ठीक है। इस प्रकार से आपके तीन सौ क्वेश्चन कवर हो जाएंगे, ठीक है। और तीन सौ क्वेश्चन नहीं, हम जो तीस क्वेश्चन लाते हैं बिल्कुल फैक्ट के साथ लाते हैं, तो एक क्वेश्चन एक वीडियो में तीस क्वेश्चन रहते हैं, फैक्ट बताते हैं, लगभग सौ फैक्ट आपके कंप्लीट हो जाते हैं। इस प्रकार से यदि आप कैलकुलेशन करेंगे तो दस वीडियो में आपके लगभग वन थाउजेंड क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। अब आने वाली आपके जितनी भी परीक्षाएं रहेंगी, चाहे वो एनटीपीसी की परीक्षा हो, ग्रुप डी की परीक्षा हो, एसएससी की परीक्षा हो या फिर पीएससी की परीक्षा हो, जितनी भी परीक्षाएं हैं सभी में आपको यहाँ से बहुत सारी हेल्प मिलने वाली है। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।